कुछ किस्से, कुछ कहानिया, इस कायकरम में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को ईद मुबारक ईद के इस मुबारक मौके पर लाई हुमें आपके लिए प्रेम चंद की बेजोड कहानियों में से एक ईद गाह इद गाह बालमन की अनूठी कहानी है, जिसे आप सभी ने अपने विद्यालेई पाठकरम के तहट जरूर पढ़ा होगा इस कहानी को पढ़कर इसे भूलना असंभव है जिन्होंने इसे 40-50 वर्ष पहले भी पढ़ा होता है न, वो कहानी का सिर्शक भले ही भूल जाए करती हैं जिसे समाज ने लंबे समय तक हाशिय पर रखा, पर्व, तेवहार, मेले हम सभी को आकरशित करते हैं पर गरीबी की मार झेल रहे परिवारों में तेवहार कैसे मनाय जाते हैं, यह कहानी यह दर्शा पाने में सफल होती है यह कहानी मेरे लिए इसलिए भी विशियश है क्योंकि प्रेमचन्द ने इस कहानी को गोरखपुर के एक सरकारी विद्याले में सिख्छक के पत पर कारिक करते हूँ लिखा था उनके विद्याले के पास ही एक मस्झिद थी जो आज भी वहा है क्या पता प्रेमचंद ने हामित को वहीं देखा हो प्रेमचंद कहानी के बारे में लिखते हैं कि कहानी यथार्थ हो यह आवश्चक नहीं पर कहानी यथार्थ लगनी चाहिए यह बहुत आवश्चक है अभी कुछ समय पुर्व मुझे हिंदी की प्रसिद पत्रिका कादंबनी के पुराने अंक में विख्यात गाई का लता मंगेशकर का एक इंटर्वियू पढ़ने को मिला जिसमें उनके प्रिय लेखक और कहानी के बारे में पुछा गया तो उन्होंने प्रेमचंद और ईदगाह का नाम लिया वो आगे बताती हैं कि बच्पन में पढ़ी गई इस कहानी के पात्र हामित को वे आज भी नहीं भूली है देखा दोस्तो इसे कहते हैं सशक्त और जिवन्द किरदार जो किसी भी कहानी को काल जेई बनाते हैं और हामित हामित तो है ही हम सभी का सबसे दुलारा किरदार पूरे देश में आज प्रेमचंद जैनती धूम धाम से मनाई जा रही है और ईद की खुश्या भी है तो आपके लिए प्रस्तुत है कहानी ईदगा रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आज ईद आई है कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभात है आज का सुर्य देखो, कितना प्यारा, कितना शीतल है मानो संसार को ईद की बधाई दे रहा है गाउ में कितनी हल चल है ईदगा जाने की तैयारिया हो रही है किसी के कुर्ते में बटन नहीं है पर उसकी घर से सुई तागा लेने भागा जा रहा है जल्दी जल्दी बैलो को सानी पानी दे दे ईदगा से लोटते लोटते दोपहर हो जाएगी तीन कोस का पैदल रास्ता फिर सैकडो आदमियों से मिलना भेटना दोपहर के पहले लोटना असंभव है लड़के सबसे जादा प्रसंद है किसीने एक रोजा रखा है वह भी दोपहर तक किसीने वह भी नहीं लेकिन ईदगा जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है रोजे बड़े बुढ़ों के लिए होंगे इनके लिए तो ईद है रोज ईद का नाम रखते थे लोग वह आजा आ गई अब जल्दी पड़ी है कि लोग ईदगा क्यों नहीं चलते उनकी अपनी जेवों में तो कुबेर का धन भरा हुआ है बार बार जेव से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुश होकर फिर रख लेते हैं महमूद गिनता है एक, दो, दस, बारह उसके पास बारह पैसे है मोहसिन के पास एक, दो, तीन, आठ, नो, पंद्रह पैसे है इनहीं अंगिनत पैसों से अंगिनत चीजे लाएंगे खिलोने, मिठाईया, बिगुल, गेद और नजाने क्या-क्या और सबसे ज़्यादा प्रसन्न है हामिद, दुबला पतला लड़का जिसका बाप, गतवर्ष, हैजे को भेट हो गया और फिर एक दिन, मा भी मर गई अब हामिद, अपनी बुढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है और उतना ही प्रसन्न है हामिद के पाउं में जूते नहीं है सिर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया है फिर भी वह प्रसन्न है अब हागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठी, रो रही है आज इद का दिन है और उसके घर में दाना नहीं इस अंधकार और निराशा में वहडू भी जा रही है किसने बुलाया था इस निगोडी ईद को अमीना का दिल कचोट रहा है गाउं के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे है हामित का बाप, अमीना के सिवाए और कौन है उसे कैसे अकेले मेले में जाने दे उस भीर भाड में बच्चा कहीं खो गया तो क्या हो नहीं, अमीना उसे नहीं जाने देगी नन्ही सी जान, तीन कोस चलेगा कैसे पैरों में छाले पड़ जाएंगे फिर जूते भी तो नहीं है कुल दो आने पैसे बच रहे हैं तीन पैसे हामित की जेब में पांच अमीना के बटुवे में यही तो बिसाथ है और ईद का तेओहार अल्ला ही बेड़ा पार लगाए हामित भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा, मैं सबसे पहले आऊंगा गाउ से मेला चला और बच्चों के साथ हामित भी जा रहा था कभी सब के सब दोड़ कर आगे निकल जाते फिर किसी पेड़ के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते हामित के पैरों में तो जैसे पर लग गये है वह कभी ठक सकता है भला बड़ी बड़ी इमारतें आने लगी यह अदालत है यह कॉलेज है आगे चले हलवाईयों की दुकाने शुरू हो गई आज खुब सजी हुई थी इतनी मिठाईया कौन खाता है देखो न एक-एक दुकान पर मनो मिठाईया होंगी सहसा सहसा इदगाह नजर आया उपर इमली के घने व्रिक्षो की छाया है नीचे पका फर्ष है जिस पर जाजिम बिची हुई है रोजेदारों की पंक्तियां एक के पीछे एक नजाने कहां तक चली गई है यहां कोई धन और पद नहीं देखता इन ग्रामिडों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए कितना सुन्दर संचालन है कितनी सुन्दर व्यवस्था लाखो सीर एक साथ सिजदे में जुक जाते हैं और फिर सब के सब एक साथ खड़े हो जाते हैं एकता का एक सुत्र इन समस्त आत्माव को मानों एक ही लड़ी में पिरोई हुए है नमाज खत्म हो गई लोग आपस में गले मिल रहे हैं अब मिठाई और खिलोनों की दुकानों पर धावा होता है ग्रामिडो का यह दल इस विश्य में बालकों से कमुत्सा ही नहीं है यह देखो हिंडोला है एक पैसा देकर चड़ जाओ कभी आसमान पर जाते हुए मालूम होंगे कभी जमीन पर गिरते हुए यह चर्की है लकडी के हाथी, घोडे और उंट चड़ों से लटके हुए है एक पैसा देकर बैठ जाओ और पचीस चकरों का मजा लो महमूद, महसिन, नूरे और सम्मी इन घोडों और उंटों पर बैठते हैं हामिड, हामिड दूर खड़ा है तीन पैसे ही तो उसके पास है वह अपने कोश का एक तिहाई जरासा चकर खाने के लिए नहीं दे सकता सब चर्कियों से उतरते हैं अब खिलोने लेंगे इधर दुकानों की कतारे लगी हुई है तरह तरह के खिलोने हैं सिपाही और गुजरिया राजा, वकील, भिष्टी और धोबिन कितने सुन्दर खिलोने हैं लगता है अब बोलना ही चाहते हैं महमूद सिपाही लेता है खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला कंधे पर बंदूग रखे हुए मालूम होता है अभी कवायत किये चला आ रहा है महसिन को भिष्टी पसंद आया कमर जुकी हुई, उपर मशक रखे हुए मशक का मुव एक हाथ से पकड़े हुए है कितना प्रसंद है, शायद कोई गीत गा रहा है बस मशक से पानी उडेलना ही चाहता है और नूरे, नूरे को वकील से प्रेम है काला चोगा, नीचे सफेर अचकन अचकन के सामने की जेब में घड़ी, सुनहरी जंजीर एक हाथ में कानून का पोथा लिये हुए मालूम होता है, अभी किसी अदालत से बहस किये चले आ रहे है और ये सब दो-दो पैसे के खिलोने है हामित के पास कुल तीन पैसे है इतने महंगे खिलोने कैसे ले खिलोना कहीं हाथ से छूट गया तो चूर चूर हो जाए जरा पानी पड़े तो सारा रंग दूल जाए ऐसे खिलोने किस काम के उन्हें लेकर वा क्या करेगा खिलोनों के बाद मिठाईया आती है किसी ने रिवडिया ली है किसी ने गुलाब जामन किसी ने सोहन हलवा मजे से खा रहे हैं हामित बिरादरी से प्रिथक है अब हागे के पास केवल तीन पैसे है क्यों नहीं कुछ लेकर खाता लल्चाई आखों से सब की और देखता है मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोहे की चीजों की है कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की लड़कों के लिए यहां कुछ आकरशर नहीं है वे सब आगे बढ़ जाते हैं हामित लोहे की दुकान पर रुख जाता है कई चिम्टे रखे हुए है उसे ख्याल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है तवे से रोटिया उतारती है तो हाथ जल जाता है अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो वह कितनी प्रसन्न होगी फिर उनकी उंगलिया कभी न जलेंगी घर में एक काम की चीज भी हो जाएगी खिलोनों से क्या फैदा वेर्थ में पैसे बरबाद होते है चिम्टा कितने काम की चीज है रोटिया तवे से उतार लो चुले में सेक लो कोई आग मागने आए तो चटपट चुले से आग निकाल कर उसे दे दो अम्मा बेचारी को कहां फुरसत है कि बाजार जाए और इतने पैसे ही कहां मिलते हैं रोज हाग जला लेती है उसने दुकांदार से पुछा यह चिम्टा कितने का है चे पैसे लगेंगे हामित का दिल बैठ गया फिर भी बोला ठीक ठाक बताओ ठीक ठाक पांच पैसे लगेंगे लेना है तो लो नहीं तो चलते बनो हामित ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लो गे और वह आगे बढ़ गया जिससे की दुकांदार की घुड़किया ना सुनी पड़े लेकिन दुकांदार ने घुड़किया नहीं दी बुला कर चिम्टा दे दिया हामित ने उसे इस तरह कंधे पर रखा मानो बंदूख हो फिर शान से अकड़ता हुआ साथियों के पास आया महसिन ने हसकर कहा यह चिम्टा क्यों लाया बुद्धू इसका क्या करेगा हामित ने चिम्टे को जमीन पर पटक कर कहा जरा अपनी भिष्टी तो जमीन पर गिराओ सारी पसलियां चूर चूर हो जाएंगी बच्चुकी महमूद बोला तो यह चिम्टा कोई खिलोना है हामित बोला खिलोना क्यों नहीं है अभी कंधे पर रखा बंदूख हो गई हाथ में लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहू तो इससे मंजीरे का काम ले सकता हूँ एक चिम्टा जमा दूँ तो तुम लगो के सारे खिलोनों की जान निकल जाए तुम्हारे खिलोने कितना ही जोर लगाए मेरे चिम्टे का बाल भी बाका नहीं कर सकते बहादूर शेर है मेरा चिम्टा सम्भी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे दो आने की है हामिद ने खजरी की और उपेक्षा से देखा और बोला मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खजरी का पेट फार डाले बस एक चमड़े की जिल्ली लगा दी धब धब बोलने लगी जरासा पानी लग जाए तो खतम हो जाए मेरा बहादूर चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तुफान में बराबर डटा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया लेकिन अब पैसे किसके पास धरे हैं फिर मेले से भी दूर निकल आए हैं धूप तेज हो रही है घर पहुचने की जल्दी है बड़ों से जित करे तो भी चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चलाक इसलिए उसने अपने पैसे बचा रखे थे और उन्हें तीन तीन चार चार आने पैसे खर्च कर दिये पर काम की चीज ना ले सके और हामिद ने हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया सच ही तो है खिलोनों का क्या भरोसा तूट फूट जाएंगे हामिद का चिम्टा तो बना रहेगा बरसो बरस मुहसिन ने कहा जर अपना चिम्टा दो हम भी देखे तुम हमारा भिष्टी लेकर देखो महमुद और नूरे ने भी अपने अपने खिलोने पेश किये हामिद को इन शर्तों को मानने में कोई आपत्ती नहीं थी कितने खुबसूरत खिलोने चिम्टा बारी बारी से सब के हाथ में गया और उनके खिलोने बारी बारी से हामिद के हाथ में आये रास्ते में महमूद को भूख लगी उसके बाप ने केले खाने को दिये महमूद ने केवल हामित को अपना साथ ही बनाया उसके अन्य मित्र मुहताकते रह गये यह उस शिम्टे का प्रभाव था एक ग्यारा बजे सारे गाउं में हलचल मच गे मेले वाले लोटाए महसिन की छोटी बहन ने दोड़कर भिष्टी को उसके हाथ से छीन लिया और मारे खुशी के उचली तो मिया भिष्टी नीचे आगिरे और सुडलोक सिधारे मिया नूरे के वकील का अंत इससे ज़्यादा गौरव के साथ हुआ वकील जमीन पर या ताग पर तो बैठ नहीं सकते उनकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा सो दिवार में दो खूटिया गाड़ी गई उन पर लकड़ी का एक पठरा रखा गया पठरे पर कागश का एक कालीन बिशाये गया वकील साहब राजा भोश की भाती सिंगहासन पर वी राजे नूरे ने उन्हें पंखा जलना शुरू किया मालूम था अदालतों में बिजली के पंखे रहते हैं तो क्या यहां मामूली पंखा भी ना हो बास का पंखा आया और नूरे हवा करने लगा मालूम नहीं पंखे की हवा से या पंखे की चोट से वकील साहब मृत्यो लोक से स्वर्गलोक में चले और उनका माटी का चोला माटी में मिल गया फिर बड़े जोर शोर से मातम हुआ और वकील साहब की अस्थियां घूरे पर डाल दी गी अब मिया हामित का हाल सुनिए अमीना उसकी आवाद सुनते ही दोड़ी और उसको गोद में उठा कर प्यार करने लगी सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वहचों की बोली यह चिम्टा कहां से आया मैंने मोन लिया है कैपैसे में तीन पैसे दिये अमीना ने च्छाती पीट ली कैसा बेसमज लड़का है दो पहर हुई कुछ खाया न कुछ पीया और लाया क्या चिम्टा बोली सारे मेले में तुझे और कुई चीज ना मिली जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया हामित ने कहा तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी दादी इसलिए मैंने लिया दादी का क्रोध तुरंट स्नेह में बदल गया बच्चे में कितना त्याग कितना सदभाव और कितना विवेक है दूसरों को खिलोने लेते और मिठाई खाते देखकर इसका मन कितना ललचाया होगा इतना जब्त इससे हुआ कैसे वहाँ भी इसे अपनी दादी की याद बनी रही अमीना का मन गदगद हो गया वह रोने लगी दामन फैला कर हामिद को दूआएं देती जाती और उसकी आँखों से आसु की बड़ी बड़ी बुंदे गिरती जाती थी दोस्तो ये कहानी मैं जब भी पढ़ती हूँ तो मुझे हमेशा ये एहसास होता है कि जब तक हर दादी के पास एक हामिद होगा कोई भी दादी अकेली और उदास नहीं होगी आशा करती हूँ कि आपको या कहानी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक का बटन दबाए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले जिससे मेरी अगली कहानी मिले आपको सबसे पहले कहानी सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया